रूस पोर युक्रेन की जंग का आच्वा दे लूसी तेना के लिए रादानी कीफ पर कबजे की लड़ाई निरनायक दौर में पहुँच चुकी है बिती राद कीफ के पास बड़े धमाके के आवास तो निगई स्टेशन और होटल के पास धमाका हुआ ये इलाका युक्रेन के रक्षा मंत्राले के पास का है पूरे युक्रेन पर हवाई हमले का इलर्ट जारी किया गया है तो युक्रेन में रूस की हमले का आज 8 दिन है और हर बढ़ते दिन के साथ जंग तेज होती जा रही है जो व्यापक तबाही मचा रही है जो तस्वीरे सामने आ रही है वो बेहत हयानक है युक्रेन पर बहुत भारी संकर पूरे युक्रेन में अलर्ट खत्रे के साइरन वहाँ पर सुनाई दे रहे है तस्वीरे आप देखिए कीव समेट कई इलाकों में हवाई हमलों का अलर्ट है रूस की सेना युक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव के तरफ बढ़ रही है उनका मकसद खारकीव पर नियंतरन पाना है जिसके बाद राजधानी कीव के लिए उनके अभ्यान को और ताकत में लेगी युक्रेन में हर जगा इन दिनों तबाही का मनजर है सडकों पर रूसी टैंक और रूस के सैनिक गश्ट करते और युक्रेनी रक्षबलों से लड़ते नजर आ रहे है राजधानी कीव बोलिन जायतोमीर में अलर्ट लगातार वहाँ पर आक्रामक हमले रूस बारा किये जा रहे हैं निकोलेव लीव चेनिहाइव पर हमले का खत्रा बना हुआ है जैपोरिट जिया और इसा भी रूसी प्लेन के निशाने पर है हवाई अटैक के साइरिन से पहले रूस के 15 शहर लगातार वहाँ से लोगों को निकालने की कोशिश की जा रही है 15 शहरों पर रूस के हवाई हमलों का अलर्ट इस वक्त जारी किया गया है युक्रेन में राज़ानी कीव वोलिन जैतोमीर में अलर्ट जारी किया गया है आज कीव को देहलाने की तयारी में है रूस तो युक्रेन में लगातार भारी तबाही मच रही है आधी राज से कीव पर हमलों का सुलसिला जारी है रक्षा मंत्राले के पास भी जबर्दस थमाका हुआ रेल्वे स्टेशन के पास भी रूस का मिसाईल अटैक हुआ रेल्वे स्टेशन के पास भी मिसाईल अटैक देखने को मिला तस्वीरे सामने आई कीव में लगातार हवाई हमले के अलर्ट का साइरन है लोगों को लगातार चेतादनी दी जा रही है कि वो सुरक्षित स्थानों पर पहुंच जाएं पलायन का सलसला वहाँ पर जारी है बहुत बड़ी संख्या में लोग यूक्रेन से अपने अपने शेहरों से लोग निकल कर गाउं की ओर बढ़ रहे हैं और खेरसन में कई धमाके हुए हैं जिनकी ये भयानक तस्वीरे सामने आ रही है रूसी सेना का खेरसन पर हमला हुआ है तो आपको बता दे आस्मान से बंबारी भी की जा रही है जिसकी चपेट में सैनी की नहीं आम लोग भी आ रहे हैं खेरसन में कई धमाके हुए रूसी सेना का खेरसन पर सबर्दस्ट अटाक हुआ है और कई शेहरों पर अलर्ट इस वक्त जारी किया गया है तो आज आठवा दिन है इस युद का और लगातार यूक्रेन में फारी तबाही मची हुई है और रूस की राश्रुपती रादिमिल पुतिन चोतरफा आलोटराओ के बावजूद अपने फैसले पर अटल है यह आठ तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं आठ दिन आठ तस्वीरे अलग अलग शेहरों से जो निकल कर आ रही है देखें किस तरह से यहाँ पर जो महत्वपूर्ण इलाके हैं जो यूक्रेन की पहचान माने जाते हैं वहाँ पर हमले हो रहे हैं आम नागरिक इन हमलों की चपेट में आ रहे हैं खेरसन की तस्वीर आप देखिए ओडेसा की यह तस्वीर देखिए आसमान में काले धुए का यह कुबार आपको दिखाई दे रहा होगा जाय टुमेर में आप देखिए किस तरह से हमलों की चपेट में आम जनता आ रही है कीव पर भी बड़े हमले की कोशिश में है रूस रूस और जूकरन की जंग का भी शर्दोर पूरे युक्रेन में हवाई हमले का अलर्ड युक्के पास बड़े धमाकों की अवास खारकीव की तवाही के बाद रूस की सेना के रिशाने पर युक्रेन की राजधानी की है रूसी टैंकों का काफिला कीव की गेरा बंदी कर चुका है लेकिन जमीनी लड़ाई से पहले रूस की सेना कीव पर हवाई हमले कर रही है बीतिराग की ग्यास पास बड़े थमाकों की आवाज़ें सुनाई पड़ी आरपार की इस लड़ाई में अब पूरे युक्रेन के लेल हवाई हमलों का अलट जारी हो चुका है रूस के विदेश मंत्री ने चितावनी भी है कि अगर युक्रेन को नाटो की मदफ बिली तो तीसरा विश्वय युद्ध विनाशकारी हो सकता है रूसी सेना ने खीव और खारकीव के साथ कई शहरों पर इसकंदर मिसाइल से हमला किया अगर ये मिसाइल अपने लक्ष से भड़त जाते हैं तो यहाशी रावके के लिए मौत के साथ बड़ी कवाई की वजह बन सकते हैं युक्रेन की सेना के साथ उन्हें लोगों का भी जबरदस्त गुरू जेलना पड़ रहा है एक तरफ आप दूसरी तरफ देखें वहाँ पर JCBs आ गए है अर्थ दिगर बड़े बड़े यहाँ पर आए हैं जो न केवल बोल्डर लगा रहे हैं न केवल रोक रहे हैं किसी भी आने वाली गाड़ी को बलकि यहाँ ट्रेंचेज भी खोदी जा रही है जिस तरह से शेकंड वौल्ड वार में आप ट्रेंच वारफेर के बारे में सुनते थैं इस समय वही ट्रेंच वारफेर की तैयारी हो रही है और ये भी किसी दूर सुगूर उटके में नहीं राजधानी कीव की सुरक्षा के लिए इस तरह के कदम उठा रहे हैं यहां रास्ते में रुसी सेना के आगे लोग सड़क पर उतराएं, तरसल एनर ओदर शहर में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लियर प्लांट है, और इसी से यूक्रेन को करीब आदी विजली की सप्लाई होती है यूक्रेन का दावा है कि उसने कई जगों पर रुसी टैंकों को तबाह कर दिया है, यह तस्विर एक कीव के करीब बुजा की है, जहां सबकों पर जले हुए रुसी टैंकों के धेर दिख रहे हैं इधर रूस में दावा किया कि उसमें यूपरेन के और दोगिक शेहर तेर्सन पर कब्ज़ा कर लिया है तो इलाकर रूस यूपरेन की जंग अब बेहत महत्पोन दोर में पहुँच चुके है चिंता का विशय है और कोई नहीं जानता यह यूध यूध किस दिशा में जा रहा है कितना लंबा चलेगा और इसकी intensity कितनी उपर तक जाएगी किया यह यूध एक परमान यूध में बदलेगा, क्या यह विश्म यूध में तबदील हो जाएगा कोई नहीं जानता इस स्टेज पर बहुत ज़्यादा अंसर्टिनिटी है हर चीज बिलकुल फ्लूइड है और ये कहना अभी कुछ भी जल्दबादी होगा कि ये किस दिशा में बढ़ रहा है इस नई दौर में संग्राम बुकिय का या नहीं दुनिया को इसका इंतजार है कीव यूकरेन से कैमरा परसंट परवन कुमार और आजिश पवार के साथ गौरव सावन आज तर